Hi good evening everyone, welcome to the new video. Well, आज market ने हमें क्लियरली सिग्नल दिया है कि ज़्यादा उड़ने की ज़रूरत नहीं है और थोड़ा डाउन टू अर्थ ही रहिए, एक्सपेक्टेशन थोड़ा नीचे ही रखिए। Because कल हम बातें कर रहे थे कि हो सकता है कि 17,000 के आसपास आ जाए market या 17,000 टच कर दे, और आज क्या हुआ, आज 16,000 के भी नीचे क्लोज कर दिया है। वेल, क्लियरली market ने बता दिया कि इतना ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखने की ज़रूरत नहीं है और मैं वही करूँगी जो मुझे करना है। सो, आज हमने देखा कि Nifty 16,600 की रेंज में ही खुला था, लेकिन वहाँ से कंटिन्यूसली फॉल करता चला गया एंड 16,500 पे सपोर्ट लिया और सपोर्ट बहुत अच्छे से लिया था because उस लेवल पे आके वहाँ से कंटिन्यूसली अराउंड 80 पॉइंट्स की ऊपर की तरफ रैली दिखाई थी। सो वेल, मुझे ये देख के तो लग रहा था कि शायद 16,500 पे सपोर्ट अच्छा ले लिया है और वहाँ से market सस्टेन हो जाएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। आफ्टरनून के सेशन में market कंटिन्यूसली फॉल करती चली गई एंड 16,500 बहुत अच्छे से तोड़ दिया नीचे की तरफ और उसी के नीचे क्लोज किया है। वहीं अगर आप banknifty देखेंगे सो banknifty भी 36,600 की रेंज में खुली थी, वहां से कंटिन्यूसली नीचे आई अराउंड 250 पॉइंट्स, लेकिन वहां से फिर उसने सपोर्ट लिया अराउंड 36,350 पे सपोर्ट लिया because Nifty का एक सपोर्ट था बहुत अच्छा 16,500, वहां से कंटिन्यूस ऊपर गई, लेकिन उसके बाद 36,600 पे ट्राई भी नहीं किया उसने उसके ऊपर क्लोज करने का एंड वहां से कंटिन्यूसली फॉल कर दिया। सो अब इसमें थोड़ा वरी है because 16,500 के नीचे ही क्लोज कर दिया है एंड कहाँ हम एक दो दिन से एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद 17,000 हमें देखने को मिल जाए, लेकिन ये तो उल्टा ही पड़ गया और सेवन और 16,500 के नीचे ही क्लोज कर दिया market ने। सो चलिए अब एक बार चार्ट्स में डिस्कस कर लेते हैं आज का दिन कैसा रहा, उसके बाद मैं आपको अपनी पोजीशंस दिखाऊंगा। सो अब ओआई एनालिसिस आज का देखेंगे। सो 17,000 पे सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हुई है एंड आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा कॉल राइटिंग हुई है एंड I am sure कि 17,000 अब थोड़ा मुश्किल लग रहा है मेरे को because 16,500 ही नीचे की तरफ निकाल दिया है market ने। और आप नीचे की तरफ देखेंगे तो हाईएस्ट पुट राइटिंग 16,000 ही है, उसके अलावा ऐसी कोई इतनी इंपॉर्टेंट पुट राइटिंग हुई नहीं है और कॉल 100% आज बहुत ज़्यादा डोमिनेटेड थे और बेयर्स बहुत ज़्यादा डोमिनेटेड थे आज। सो, अभी जो market की रेंज बन रही है वो नीचे की तरफ 16,000 है और ऊपर की तरफ 17,000 पर हाईएस्ट कॉल रेटिंग हुई है। और अगर market ऐसे ही जाती रही तो हो सकता है कि कल के दिन हम देखेंगे 16,500 की कॉल रेटिंग सबसे ज़्यादा होगी because अगर 16,500 market नहीं निकाल पाती कल और उसी के नीचे रहती है then एक अच्छा खासा हम नीचे की तरफ मूव देख सकते हैं because अब market रिवर्स हो गई है because हम एक दो दिन से 17,000 एक्सपेक्ट कर रहे थे और अब 16,500 के नीचे ही क्लोज कर दिया है। सो अब ये देखने वाली बात होगी। और वहीं आप banknifty में देखेंगे सो banknifty में तो कॉल रेटिंग काफ़ी ज़्यादा हुई है और 36,500 पे सबसे ज़्यादा कॉल रेटिंग हुई है। कल यही हमने डिस्कस किया था कि 37,000 पे सबसे ज़्यादा कॉल रेटिंग हुई थी और 36,700 की रेंज में ही banknifty क्लोज हुई थी। सो अराउंड 300 पॉइंट का ही रेंज था लेकिन उस समय आ, मतलब लेकिन उससे हमें पता चला कि 37,000 बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग हुई है। उसके बाद अब फिर 36,500 पे भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग हुई है। और नीचे की तरफ देखेंगे सो पुट राइटिंग एक 36,000 की है। और अब इसमें देखा जाएगा कि नीचे की तरफ कहाँ तक मार्केट गिरती है, अगर उसको गिरना है तो। एंड होपफुली 36,000 ना तोड़े, अगर ये तोड़ता है, अगर और अगर ये लेवल टूटता है देन थोड़ी दिक्कत हो सकती है शायद। सो चलिए एक बार चार्ट्स में देख लेते हैं। वेल nifty देखेंगे तो फ्लैट खुली थी, लेकिन फिर सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड के नीचे क्लोज हुई, सिक्सटीन फाइव हंड्रेड सपोर्ट लिया लेकिन उसके नीचे ही तोड़ दिया है। अब आप इसमें कल के लिए देखेंगे तो अगर मार्केट फ्लैट खुलती है और जो आज का लो है सिक्सटीन फोर सिक्सटी वो निकालती है, देन आप इसमें देख सकते हैं कितना बड़ा एक गैप पेंडिंग है और ये गैप फिल करने की पूरी पूरी इसमें गुंजाइश है कि ये गैप फिल करेगी और ये अराउंड 100 पॉइंट के आसपास है। तो अगर फ्लैट खुले और आज का लो तोड़ती है देन ये सिक्सटीन थ्री थ्री सिक्सटी तक तो बहुत आसानी से आ सकती है। एंड उसके बाद फिर सिक्सटीन टू फिफ्टी का एक सपोर्ट है और उसमें देखा जाएगा कि क्या होता है, वो सपोर्ट भी सस्टेन होता है या नहीं। और आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो इसमें पहला रेसिस्टेंस तो सिक्सटीन फाइव हंड्रेड का ही है और सिक्सटीन फाइव हंड्रेड निकलता है, देन उसके बाद फिर सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड आ जाता है जो इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है कल के लिए। और वहीं अगर banknifty देखेंगे सो banknifty भी आज फ्लैट खुला था और फ्लैट खुलने के बाद थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड इसने पहली ही कैंडल में इसके नीचे क्लोज कर दिया था, वहां से फिर कंटिन्यूसली फॉल किया है एंड उसी रेंज में आ, उसी रेंज में क्लोज किया है। सो अब अगर banknifty भी फ्लैट खुलती है और आज का लो जो थर्टी सिक्स थ्री फिफ्टी का है वो निकालती है, देन इसमें भी थोड़ी इसमें नीचे की तरफ रैली आ सकती है एंड हो सकता है वापस से थर्टी सिक्स थाउजेंड टेस्ट करने के लिए जाए banknifty एंड वो थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा देखने के लिए कि क्या होता है उस लेवल पे। और उसके फिर नीचे थर्टी फाइव नाइन हंड्रेड एक सपोर्ट है एंड फिर थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड है जो एक साइकोलॉजिकल नंबर बन जाता है। और ऊपर की तरफ देखेंगे तो थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस बन चुका है, बिकॉज ये पहले सपोर्ट था अभी रेसिस्टेंस बन चुका है और उसके ऊपर निकलता है देन उसके बाद फिर थर्टी सेवन थाउजेंड आ जाता है जो one of the most important resistance है। एंड अब ये देखा जाएगा कि आने वाले दिनों में टेस्ट होता है थर्टी सेवन थाउजेंड या फिर थर्टी सिक्स थाउजेंड। अब ये थोड़ा बैटल रहेगा देखने वाला। और आपको मैं अपनी पोजीशन दिखा देता हूँ, इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। सो रिफ्रेश करके देखेंगे तो वन सेवन टू फाइव आज पॉजिटिव में क्लोज किया है। Well the only reason being market, अब इसमें क्या है, मार्केट फॉल तो कर रही थी लेकिन आज ट्यूसडे था, लेकिन इट वॉज लिटिल सरप्राइजिंग कि आ, मेरे को थीटा डीके ज़्यादा मिला एंड इसमें जो मैंने shortstraddle बेचा था उसी को मैंने होल्ड करके रखा, कोई एडजस्टमेंट नहीं करनी पड़ी। एंड ये काफ़ी ये काफ़ी महीनों बाद ऐसी सिचुएशन आई है जिसमें आपने मॉर्निंग में shortstraddle बेचा हो और आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं हो, इसमें पड़ी हो। तो मैंने बेचा था मॉर्निंग में, लेकिन उसके बाद कुछ करने की मेरे को ज़रूरत नहीं पड़ी। दो मार्केट थोड़ी नीचे गिरी थी लेकिन थीटा डीके ने हमें थोड़ा साथ दिया and somehow we managed it. So that's it for today guys. ये था nifty और banknifty का analysis. आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड मुझे कमेंट करके बताएं कि आपने क्या ट्रेड किया एंड कैसा रहा आपका पूरा दिन। सो यही था आज के लिए। Let's meet in the next video then.